Hey guys, welcome back to my channel, this is PrayerPlayer and तुम सबका है स्वागत। तो गाइस आज हम बात करेंगे PS5 India RESTOCK के बारे में। थोड़े छोटे मोटे अपडेट मिले हैं, थोड़ा सा हिंट मिला है। सो ये वीडियो एंड तो देखना ताकि तुम्हें पता चल जाए एग्जैक्टली क्या है न्यूज़ और क्या मैं कवर करने वाला हूँ। तो गाइस आगे बढ़ने से पहले अगर तुम लोग नए हो और तुमने अब तक गिव अवे का विनर नहीं देखा तो जाओ, लिंक है डिस्क्रिप्शन में। हम जो गिव अवे कर रहे थे उसका विनर अनाउंस हो चुका है। काफ़ी फ़नी और काफ़ी मैंने उसमें गेम सा है वीडियो, तो जाओ देखो, विनर हैज़ बीन अनाउंस्ड। देखो अभी के अभी, क्योंकि हमारा जो मोटो है let's give back to the community, उसी के तहत मैं ये गिव अवेज करता हूँ और आगे और भी गिव अवेज होंगे। तो गाइज लाइक करो, Subscribe करो, कमेंट करो, अपना सपोर्ट दिखाओ यार। हमारे फिफ्टीन हंड्रेड बस कर दो, तुम ही लोग कर सकते हो, पंद्रह सौ में पहुँचा दो, अगला टारगेट यही है। तो गाइज Subscribe करो, लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो। सो गाइज आज की वीडियो करते हैं स्टार्ट, जो कि है एक सबसे बड़ा अपडेट आया है एक्सबॉक्स सीरीज़ एक्स के ऊपर, जो कि है कि वो एक्सबॉक्स सीरीज़ एक्स का रीस्टॉक आया है और वो सोल्ड आउट हो चुका है ऑलरेडी। तो Xbox Series X is coming in back in stock on Amazon India on nineteenth March. So guys nineteenth March को ये इसका लॉन्च होगा, मतलब एक तरह से कह सकते हो इसका रीस्टॉक आया है। तो जो कि उसकी प्री ऑर्डर सेल चल रही थी वो ऑलरेडी सोल्ड आउट हो चुकी है, मैंने खुद अमेज़ॉन पे चेक किया। तो ये एक हिंट है पी एस फाइव के लिए, क्योंकि क्योंकि जब मैंने सर्वे किया था, जब मैं कुछ दिन पहले मैं गया था दिल्ली, मैंने काफ़ी रिटेलर से बात करी थी दिल्ली, गुड़गांव। तो दिल्ली में एक रिटेलर है, सी पी रिटेलर का कनॉट प्लेस, उस भाई साहब ने उन्होंने ये बोला था कि सर पी एस फोर के रीस्टॉक आने वाले हैं चौबीस मार्च को। और अगर आप देखोगे एक्सबॉक्स सीरीज़ एक्स का रीस्टॉक ऑलरेडी आ चुका है, प्री ऑर्डर सारा सोल्ड आउट हो चुका है। उन्नीस मार्च को लोगों को शिफ्ट होना स्टार्ट हो जाएगा, शायद बीस इक्कीस तक लोगों को मिल जाएगा। तो गाइज़ अगर पी एस फोर के स्टॉक चौबीस मार्च को आ रहे हैं तो पी एस फोर तुम्हें पता है पी एस फोर के प्राइस बढ़ चुके हैं थर्टी थाउजेंड। तो पी एस फोर के स्टॉक अगर चौबीस मार्च को आ रहे हैं तो उम्मीद है काफ़ी हद तक कि ये जो न्यूज़ है ये काफ़ी करेक्ट है, जो कि है ये Sony PlayStation five restock due date in India push back to the end of March. So guys उम्मीद ये है, मैंने रिटेलर से बात करी थी, वो कह रहे हैं गाइज़ कि भैया मार्च एंड या अप्रैल फर्स्ट वीक में रीस्टॉक आने की उम्मीद है। सो अगर हम इसको पी एस फोर से रिलेट करें तो यहाँ पे ऑलरेडी लिखा हुआ है Sony was expected to bring stock of both P S five and as well as P S four consoles to India. So अगर पी एस फोर के स्टॉक चौबीस मार्च को आएंगे तो उम्मीद बहुत ज़्यादा है कि उसी टाइम लाइन में या उसी अगले या एक दो वीक में पी एस फाइव के भी स्टॉक्स आएंगे गाइज। बिल्कुल ये हो सकता है, ये एक हिंट है। और अगर एक्सबॉक्स सीरीज़ एक्स का भी स्टॉक आया है, क्योंकि ये सारी चीज़ें एक ही जगह से आ रही हैं जो कि है China. Xbox Series X भी मेड इन चाइना है, पी एस फाइव भी मेड इन चाइना है। बट इसमें एक गाइस ट्रिक है, इसमें एक ट्रिक है, यहाँ से असली ट्रिक स्टार्ट होता है। तो यार रिटेलर ने मुझे ये बोला कि सर अभी हम कुछ कह नहीं सकते, उम्मीद है मार्च एंड और अप्रैल फर्स्ट वीक। उन्होंने बोला बट बट यार एक इसमें ट्विस्ट ये है, तुम सबको पता है महाराष्ट्र में काफ़ी केसेस कोरोना के आ रहे हैं और नागपुर में ऑलरेडी लॉकडाउन अनाउंस हो चुका है, औरंगाबाद में भी लॉकडाउन अनाउंस हो चुका है मॉन्यूमेंट्स पे। तो गाइज़ अगर मुंबई में लॉकडाउन लगता है, और क्योंकि मुंबई में ही पोर्ट्स है, मुंबई में ही हार्बर है, तो अगर मुंबई में लॉकडाउन लगता है तो पी एस फाइव पे काफ़ी गाइज इम्पैक्ट आएगा। पी एस फाइव पूरे चांसेस हैं डिले होने के, और P S four plus P S five दोनों डिले होने के बहुत चांसेस हैं। तो गाइज़ उम्मीद करो कि मुंबई में, भगवान से प्रे करो, जो भी करो कि मुंबई में लॉकडाउन ना लगे, क्योंकि ऑलरेडी नागपुर में लग चुका है, शायद पंद्रह से इक्कीस के लगा है, I am not sure. और मुंबई के जो बी एम सी के जो हेड हैं, जो कि कोविड हेड हैं, उनका नाम है सुरेश ककानी, उन्होंने बोला है कि अगर केसेस ऐसे ही बढ़ते रहे एक दो दिन में तो हमें मुंबई में भी लॉकडाउन लगाना पड़ेगा। तो गाइज़ अगर मुंबई में लॉकडाउन लगता है तो पी एस फाइव और पी एस फोर आपके सारे स्टॉक्स बहुत ही ज़्यादा इस पर इम्पैक्ट होगा। ये बिल्कुल सही है, ये शायद हो सकता है अप्रैल मिड या अप्रैल एंड तक चला जाए अगर लॉकडाउन लगा तो। अगर नहीं लगा तो ये जो सारी हिंट्स आ रही हैं इससे यही पता चलता है कि एक्स सॉरी पी एस फाइव का स्टॉक मार्च एंड और अप्रैल फर्स्ट वीक में बहुत ज़्यादा आने की उम्मीद है, क्योंकि एक्सबॉक्स सीरीज एक्स ऑलरेडी आ चुका है, सोल्ड आउट हो चुका है, उन्नीस मार्च को आ रहा है। और पी एस फाइव और पी एस फोर के दोनों स्टॉक ऑब्वियस सी बात है यार साथ में ही आएंगे, अलग अलग नहीं आएंगे। तो दिल्ली सी पी रिटेलर ने ये बोला था कि पी एस फोर के स्टॉक ट्वेंटी फोर्थ मार्च को आने वाले हैं, जो कि है तीस हज़ार का। सोनी ने दो हज़ार रुपये प्राइस बढ़ा दिया है। तो गाइज़ अगर पी एस फोर आएगा तो पी एस फाइव भी आएगा, दोनों चीज़ें साथ में आएंगी। बट इसमें एक ट्विस्ट है, अगर मुंबई में लॉकडाउन लगा तो ये दोनों चीज़ें बहुत ज़्यादा इस पर इम्पैक्ट आएगा। तो गाइज़ प्रे करो कि सब कुछ सही रहे, लॉकडाउन न लगे मुंबई में, क्योंकि सारे मुंबई में ही पोर्ट्स पोर्ट्स एंड हार्बर हैं। तो लेट्स सी गाइस क्या होता है, मुझे जैसे ही कोई अपडेट मिलेगा मैं तुम लोग के साथ शेयर करूँगा। और गाइस लाइक करो, Subscribe करो, कमेंट करो, अपना ओपिनियन शेयर करो कि तुम्हें क्या कहना है, और तुम्हें जो भी कहना है तुम डिस्कॉर्ड पे भी कह सकते हो, हमारा PrayerPlayer का सर्वर है, जाओ वहाँ पे उसके में मेंबर बनो और डिस्कशंस में पार्ट लो। तो गाइस Subscribe करो, फिफ्टीन हंड्रेड तुम लोग करवा सकते हो, तुम ही लोग करवा दो, हमारा अगला टारगेट वही है, क्योंकि आगे और भी giveaways आने वाले हैं। I will see you guys in the next one, bye bye, have a great day.